नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? आज एक पोस्ट आया मेरे पास और एक रिक्वेस्ट आई कि आप अपने वीडियो में ज़रूर बोलिएगा। उनका कहना है कि कविता उन्होंने लिखा है, आप भी सुन लीजिए। हम शांत रहेंगे, शोले दिल में बैठा के रखेंगे, हम शांत रहेंगे। अपनों के रक्त को देखते रहेंगे, हम शांत रहेंगे। हम धरना करते रहेंगे पर हम शांत रहेंगे। माँ बहन की पीड़ा नहीं समझेंगे, हम शांत रहेंगे। वो हमारे ईश्वर को गाली देते रहेंगे पर हम शांत रहेंगे। हम 1990 याद नहीं करेंगे, हम शांत रहेंगे। हम निकिता अंकित को देखते रहेंगे पर हम शांत रहेंगे। अपनी चिता पे राजनीति देखते रहेंगे, हम शांत रहेंगे। मोदी योगी को अकेले काम करते देखेंगे पर हम शांत रहेंगे। अपने ही लिए सोचते रहेंगे, हम शांत रहेंगे। अपने त्योहारों का नुस्ख ढूंढते रहेंगे, अपने त्योहारों का में नुस्ख ढूंढते रहेंगे पर हम शांत रहेंगे। राम राज्य का सपना देखते रहेंगे पर हम शांत रहेंगे। श्री बोस की धरती में जुल्म देखते रहेंगे पर हम शांत रहेंगे। हम जाति व राजनीति के लिए अलग होते रहेंगे, हम शांत रहेंगे। अपनी हत्या का इंतजार करते रहेंगे पर हम शांत रहेंगे। क्या खूब लिखा है ना किसी ने कि सब कुछ देखते रहो पर शांत रहेंगे। इसी पर दोस्तों आज ममता बनर्जी ने अपना तीसरी बार हैट्रिक ले लिया है, शपथ ग्रहण ले लिया है। ममता बनर्जी ने पत्रकारों को कोविड वॉरियर्स घोषित कर दिया है। आदर्श विश्व में पत्रकार योद्धा ही होता है वैसे भी, और उतना ही नहीं, वह आदर्श विश्व की बात है जहां पश्चिम बंगाल की बात हो रही है। मिलने वाली सुविधाओं से अलग रखकर देखा जाए तो पत्रकार को कोविड वॉरियर घोषित करना एक सिंबोलिज्म से अधिक कुछ और है भी नहीं। पर जैसा पत्रकारों ने इसे गिफ्ट के तौर पर रिसीव किया है, वहीं पे प्रदेश में हो रही हिंसा और चुप्पी साधकर रिटर्न गिफ्ट भी दिया है पत्रकारों ने। जगह-जगह विचारधारा, और इतना ही नहीं, इस पूरे बंगाल में हो रही हिंसा पे जो उनका चुप्पी साधना पत्रकारों ने साबित कर दिया है कि वे कोरोना काल में दीदी के वजह से योद्धा तो बने ही हैं, चुप्पी साधकर साधक भी हो गए हैं, लेकिन बिल्कुल पिन ड्रॉप साइलेंस में बैठे मौनी बाबा माफिक। इस चुप्पी के बीच एक पत्रकार मित्र हैं, अगर उनसे पूछा कि भाई चुप क्यों हो, इतना हिंसा हो रहा है, बेटी बहनों के साथ रेप हो रही है, दंगा हो रहा है, उठाकर घर से लेकर जाते हैं और रात भर गैंग रेप करके सुबह जिंदा उसी के घर पे टांग देते हैं, फिर भी चुप हो। मेरे कहने पर असर हुआ और बोला अरे ऐसा नहीं है, हमें डिस्टर्ब मत करो, अभी हम हिंसा का लेवल नाप रहे हैं। अब आश्चर्य तो होगा ना, हिंसा का लेवल कैसे नाप रहे हो जरा ये भी बताओ, पूछा गया उनसे, वो कैसे और किस लिए। वो बोला कर दी ना आम पीड़ितों वाली बात, गरीबों वाली बात, ये भी पता नहीं है हिंसा के दो तरीके होते हैं, एक वो होते हैं जो तब भी उसके खिलाफ तुरंत, मतलब कि जो हिंसा हो भी ना, तब भी उसके खिलाफ तुरंत आवाज उठाई जाए। और दूसरी, वो जिस पर कुछ बोलने से पहले उसे नापना होता है। जब नाप जोख से पता चलता है कि हिंसा खतरे के निशान से ऊपर पहुंच गई है, तब उस पर कुछ विचार किया जा सकता है। मेरे को भाई रहा नहीं गया, पूछ लिया, हिंसा नापने का इंच टेप होता है क्या भाई? वो बोला बिल्कुल होता है, हमारे पास तो है, और वो भी अल्टीमेट है बॉस, अल्टीमेट। मैंने पूछा कैसा भाई, कैसा अल्टीमेट, क्या खासियत है उसकी? मेरी बात सुनकर धीरे से बोला, अरे वो इंच टेप मुझे रवीश कुमार ने गिफ्ट किया था। उसकी बात सुनकर लगा कि क्या समय है, पत्रकार खतरे को नहीं बल्कि खतरे के निशान को देख रहा है। अजीब अजीब हेडलाइन गढ़ने के लिए विश्व कप जीत चुके अखबारों के हेडलाइन एडिटर के लैपटॉप का जी पैड जाम है। एक तरफ जहां पे आईपीएल का मैच रद्द हो गया तो वो बात सबको पता है, चलिए वो भी छोड़ दीजिए। कंगना रनौत अच्छा काम कर रही हैं, ठीक है, देश की बेटी है, उनका ट्विटर अकाउंट सस्पेंड हो गया, वो भी सबको पता चल गया। लेकिन बंगाल में हिंसा हो रही है, किसी और को तो छोड़िए, हमारे लगता है प्रधानमंत्री को भी पता नहीं चला। इस चुप्पी काल में पत्रकार अपनी अपनी पोजीशन के अनुसार आचरण कर रहे हैं। महान कहलाए जाने वाले पत्रकार चुप हैं, जिनमें महानता के लक्षण थोड़े कम हैं, वो हो रही हिंसा को न्याय संगत बता रहे हैं। उनके पीछे की पायदान पर बरसने वाले लोग हिंसा कर रहे लोगों की सराहना कर डाल रहे हैं। पश्चिम बंगाल में फिर से मजबूत हुआ लोकतंत्र इस समय हिंसा, बेबसी और चुप्पी का एक ऐसा संगम है जिसमें सोशल मीडिया का आउटरीच बूढ़ा उतरा पड़ा है। बिल्कुल दोस्तों, ऐसे काल में आम आदमी मजबूरी वाली अपनी चुप्पी को व्यवहारिक कारण दे सकता है, जैसे चुप ना रहे तो कुटाई हो जाएगी। पर ऐसे काल में पत्रकार अपनी चुप्पी के लिए ऐसे दर्शन गढ़ लेने का औकात भी रखता है, जैसे देख बड़े बड़े दार्शनिक दांतों तले उंगली दबा ले, वैसे मौके पर पत्रकार का दर्शन पश्चिम बंगाल की राजनीतिक हिंसा कोई बात नहीं है से लेकर हिंसा की ऐसी घटनाएं भी आज कम्युनल नहीं है, क्योंकि एक वर्ग को आत्मविश्वास देती है तब कभी ये कहा जा सकता है। ऐसी चुप्पी का परिणाम स्वरूप है कि आज ये कहीं से भी नहीं दिख रहा कि कुछ भारत का एक राज्य जो हमसे कुछ ही किलोमीटर दूर है, वहां पर बुरी तरीके से हिंसा हो रही है, दंगा हो रहा है, दहशत हो रहा है। मेरे एक जान पहचान के थे जिनका मैंने इंटरव्यू लिया था, वो कहती है दीदी हमारे बगल में ही एक बच्ची थी मात्र उन्नीस साल का, उठा के ले गए तीन बजे और आठ बजे वापस घर छोड़कर चले गए और बोला कि दरवाजे खोल के रखो नहीं तो तुम्हारा ये जो बेटा है उसको काट देंगे। और ये कोई रेप नहीं है कि एक बार किया उसको रेप मत मानो, अब जब मन करेगा तब आएंगे और हर बार करेंगे। तो दोस्तों, जिनको भी कश्मीर का किस्सा इतिहास लगता हो वो बंगाल का आंखों देखा जलावा जरूर देखो, और देखने को भी थोड़ा कम मिलेगा क्योंकि हमारे जो पत्रकार हैं वो उन्होंने अभी मापदंड में अभी थोड़ा व्यस्त है, तो ज़्यादा दिखाएंगे नहीं आपको। तो अभी फ़िलहाल आप देखते रहिए जिन्होंने भी। और दूसरी बात, जिन सेक्युलर हिंदुओं को अभी भी खुशी है कि अरे वाह, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक औरत से हार गया, एक महिला से हार गया, ये अलग बात है कि उनको ज़्यादा स्वाद आ रहा है, बहन बेटियों का रेप हो रहा है, बूढ़ी अम्मा बूढ़ी माँ को मारा पीटा जा रहा है, घर से भाई और हमारे जितने भी बहन बेटियां उनको लूटा जा रहा है, उसमें ज़्यादा मज़ा आ रहा है बस। लेकिन राहत इस बात की है कि मोदी हार गया, तो उनके लिए तो मैं यही बोलूँगी, अगर ऑक्सीमीटर में भी अगर लेवल ना बताए तो आप मान लेना कि आप ये सब देखने के बावजूद वैसे ही मर चुके हो, और ऑक्सीजन सिलेंडर ना मिले तो दुख मत जताना। दूसरा दोस्तों, मैं इन चुप्पी साधकों के लिए तय करना अभी ठीक नहीं है कि हिंसा की गर्मी में चुप्पी का चादर ही असली एक एयर कूलर है। तो अभी तो मैं इसी की बात, क्योंकि आज थोड़ा यही कहूँगी दोस्तों कि आप लोग जो भी हैं बंगाल, बंगाल में हैं, बंगाल में रहने वाले लोग जो कि अब असम आ चुके हैं, असम की सरकार से सुनने में ये भी मिला है कि मदद दी जा रही है, उनके लिए अलग से शेल्टर बनाया जा रहा है, उन्हें बचाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि TMC के हिंसा जितने भी पीड़ित असम पहुंचे हैं, सैकड़ों BJP कार्यकर्ताओं को हेमंत विश्वा शर्मा ने दो शिविरों में रखा है और उनको आवश्यक सुविधाएं भी पहुंचाई जा रही है। ये अच्छी बात है, ये सुनकर थोड़ी सी तसल्ली मिली कि पलायन शुरू हो चुका है। जो BJP कार्यकर्ता थे अपने जान बचाने के लिए अब परिणाम घोषित होने के बाद ही उनके गुंडों की हिंसा से बचने के लिए पलायन जारी कर चुके हैं। असम के मंत्री और भाजपा के नेता हिमंत बिस्वा शर्मा ने ट्वीट करके जानकारी दी कि बंगाल छोड़कर असम आने वाले कई लोगों को राहत शिविरों में रखा गया है। बाकी अब इसके बारे में जैसे ही कोई नया रिपोर्ट आता है, मैं सुमन पांडे आपको ज़रूर इन्फॉर्म करती रहूँगी। एंड रिक्वेस्टिंग you all कि आप अपने घर पे रहें, सेफ रहें। और दोनों हाथ जोड़कर मैं आप लोगों को धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आप लोगों की जो प्रेयर्स है, जो प्रार्थनाएं हैं, जो आपने वेल विशेस गुड मैसेजेस मुझे जो दिए हैं मेरे लिए, जो मेरे स्वास्थ्य के लिए, मेरे हेल्थ के लिए जो आप लोगों ने प्रेयर किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरे अंदर बहुत अच्छी इम्प्रूवमेंट आ रही है। कोविड के जो लेवल्स थे वो बहुत पहले मिनिमम थे, अब वापस से वो बहुत अच्छे लेवल पे चले गए हैं और चीज़ें ठीक हो रही हैं, मैं बहुत इम्प्रूव हो रही हैं। तो होपफुली मोस्ट प्रोबेबली कल से परसों तक मेरे वीडियोस ऑडियो में नहीं बल्कि खुद वीडियो क्लिप्स में आपके सामने आएंगे। And thank you so much, सही मायने में आप लोग मेरे परिवार हो और मुझे गर्व है मेरे परिवार पे। Thank you so much जो आप लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया, इतना सपोर्ट दिया। और जब मेरी तबीयत ख़राब है तो आप लोगों के इतने अच्छे अच्छे मैसेजेस मुझे इंस्टाग्राम पे भी आ रहे हैं, फेसबुक के मैसेंजर पे भी आए हैं और यूट्यूब के कमेंट्स पे भी आए हैं। तो thank you so much एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए कि कोई भी अपडेट आपसे रह ना जाए, चूक ना जाए। जय हिंद। अपने घर में रहें, सुरक्षित रहें, परिवार के साथ अच्छी अच्छी मूवीज़ देखो आप लोग, रामायण देखिए, महाभारत देखिए, कृष्णा देखिए, महादेव आते हैं वो देखिए, जिससे कि पॉजिटिव वाइब्स बने रहें और आप हमेशा खुश रहें।
जय हिंद।